What's up guys, welcome back to another video. आप लोगों के लिए एक अच्छी न्यूज़ है, गवर्नमेंट 50% सीट इंक्रीज करने जा रही है एनआईटी, आईआईटी और आईआईएससी में। तो आपको बता दूं इसके बारे में पूरा डिटेल्स में आप लोगों को बताने वाला हूं। हमारे जो HRD minister है उन्होंने इसकी जानकारी दी है और इसके ऊपर मीटिंग भी की जा चुकी है। तो पूरा डिटेल्स में बताऊंगा और साथ में ये भी बताऊंगा आईआईटीज़ और एनआईटीज़ में टोटल अभी कितने सीट्स हैं। आप हमारे Telegram Channel पे जाके ज्वाइन कर सकते हो, वीडियोस के अपडेट लिंक आपको वहां पे मिल जाएगी और सर्च कर सकते हो पल्लवासु फिल्म्स या फिर चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाके भी ज्वाइन कर सकते हो। आपको बता दूं चैनल के Support के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हो, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर सकते हो, इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, Share कर सकते हो। तो जैसा कि देख सकते हो हिंदुस्तान टाइम्स का ये आर्टिकल है, HRD minister ने ये seat capacity है वो बढ़ाई जाएगी और गवर्नमेंट आईओई के बारे में भी बात कर रही है। आपको बता दूं इंस्टीट्यूट ऑफ इमिनेंस, अब ये क्या होता है इसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे। जैसा कि देख सकते हो आईआईटी एनआईटी समेत आंशिक संस्थानों में सीटों की संख्या बढ़ाई जाएगी, एमएचआरडी ने बैठक की है। आपको बता दूं न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आई है आप लोगों को, आपको इसके ऊपर भी एक वीडियो मिलने वाला है proper. Ministry of human resource and development पहले ये नाम था, लेकिन अब इसको चेंज करके मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन कर दिया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। तो ये बहुत दिनों के बाद अपग्रेड किया गया और हमारे जो HRD minister है वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के हेड हैं। टोटल हाँ जैसा कि देख सकते हो आईआईटीज़ की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ सीट्स जो अभी आईआईटीज़ में है, ऑल प्रोग्राम की बात कर रहा हूँ मैं, सिर्फ बीटेक की नहीं बात कर रहा हूँ, ऑल प्रोग्राम की बात कर रहा हूँ। तो टोटल 13,376 सीट्स हैं। पूरे भारत की बात करें तो 23 सिटीज़ में है, जैसा कि आप मैप में देख सकते हो 23 आईआईटीज़ पूरे भारत में फैली हुई है और हाँ 13,376 टोटल अभी सीट हैं। उसके बाद अगर एनआईटीज़ की बात करें तो देख सकते हो 31 एनआईटीज़ में टोटल नंबर ऑफ सीट्स की बात करें अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम की तो ये 21,133 है और पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स की बात करें तो 10,550 सीट्स हैं। टोटल 31 प्लेसेस में है और जैसे कि मैप में आप देख सकते हो पूरे भारत में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है। अब बात करें HRD minister प्लान की जो इंक्रीज कर रहे हैं वो seat capacity में, तो आईआईटीज़, एनआईटीज़, आईआईएससी समेत जो इम्पोर्टेंट इंस्टीट्यूशन है उसमें सीट की बढ़ोतरी की जा रही है। मोदी सरकार ने जो अपना चुनावी घोषणा पत्र इन इंस्टीट्यूशन में 50% सीट्स की बढ़ोतरी की जाएगी। तो आपको एक बात क्लियर कर दूं, इसको जो सीट्स जो इंक्रीज किया जा रहा है इसमें समय लगेगा, धीरे धीरे सीट्स इंक्रीज किए जाएंगे। पाँच सालों में किया जाएगा तो ऐसा किया जा सकता है कि 20-20 मतलब 20% एवरी ईयर किए जाएंगे, जिसके लिए जिसके जिसका जो टारगेट रखा गया वो 2024 तक रखा गया है। इसके अलावा विदेशों की तर्ज पर गुणवत्ता युक्त शिक्षा एवं रोजगार मुहैया कराने के मकसद से बाजार की मांग के आधार पर नए कोर्सेज भी जोड़े जाएंगे। जो विदेश में जो कोर्सेज कराए जाते हैं, जो अच्छे अच्छे कोर्सेज होते हैं जिसके माध्यम से बच्चों को नौकरियां मिलती है, तो यहाँ जो भारत में है इसके ऊपर भी बात चल रही है। मैं आपको बता दूं I O E institute of eminence इसकी बात चल रही है। तो यहाँ पे क्या होता है, ये रिकॉग्निशन स्कीम है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स के लिए। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने इसे सेट किया था 2017 में। तो इसके बाद से ये अभी नजरिया में आ रहा है जो और हमारे जो मानव संसाधन विकास मंत्री है रमेश पोखरियाल जी इसकी अध्यक्षता कर रहे हैं। पिछले हफ्ते उच्च शिक्षा को लेकर बैठक की गई जिसमें सीट बढ़ोतरी और इंस्टीट्यूट ऑफ इमेंस इसकी बात की गई। तो आईओई की संख्या बढ़ाने पर भी चर्चा की जा रही है और सीट्स के बढ़ाने के ऊपर भी चर्चा की जा रही है। सरकार का मकसद होनहार छात्रों को विदेश जाने से रोकना है। जो भी कैंडिडेट्स फॉरेन कंट्री जाते हैं जॉब के लिए या फिर पढ़ने के लिए, तो भारत में कुछ ऐसे शिक्षा संस्थान बनाए जा रहे हैं या फिर बन चुके हैं जिसमें बच्चे आराम से यहाँ पे पढ़ सकते हैं। भारतीय छात्र जिन विषयों और डिग्री प्रोग्राम की पढ़ाई करने के लिए विदेश विश्वविद्यालय में दाखिला लेते हैं, वैसे ही सुविधा भारत शिक्षण संस्थान में शुरू की जाएगी। तो इसके ऊपर बात चल रही है। इसके लिए आईआईटीज, एनआईटीज समेत देश के बेहतरीन संस्थानों में ऐसी कोर्स डिग्री प्रोग्राम शुरू करने के साथ साथ सीट में बढ़ोतरी भी होगी। तो आप बच्चों को विदेश जाने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि इंडियन इंडियन जो सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम है, उन्होंने प्लान कर लिया है कि आप बच्चों को इन कोर्सेज में एडमिशन दिलाया जाएगा जो कोर्सेज विदेशों में होते हैं। IOE programme to nurture world class institution, तो अब भारत में भी ये बनने वाला है। आपको बता दूं, ग्रेजुएशन प्रोग्राम के बाद सबसे अधिक सीटों में बढ़ोतरी मार्केटिंग डिमांड और रोजगार देने वाले डिग्री प्रोग्राम में होगी। तो जो ये सिस्टम बनाया जा रहा है इसमें मार्केट डिमांड और रोजगार जो आपका जॉब है इसके ऊपर ध्यान रखा जाएगा। वैसे डिग्री कोर्सेज तैयार किए जाएंगे ताकि छात्र भारत में रहकर उच्च शिक्षा और गुणवत्ता युक्त पढ़ाई कर सकें। 2019 में करीब सात लाख पचास हजार भारतीय छात्रों ने उच्च शिक्षा के लिए विदेशी विश्वविद्यालयों में दाखिला लिया था। तो ये एक अच्छी बात है, अगर भारत में ही बन जाएगा तो भारत के बच्चे भारत में ही पढ़ पाएंगे और बहुत ज़्यादा जॉब क्रिएट होगा और इससे हमारी जो शिक्षा नीति है वो भी अच्छी हो जाएगी। अभी तक 19 संस्थानों में आईओई का दर्जा है, टोटल 19 है। इसको बताया गया, मैं आपको बता दूं 50 बनाने की उम्मीद है, मतलब 50 बनाया जाएगा। इंस्टीट्यूट ऑफ इमेंस अब 30 के बजाय 50 होंगे। शुरुआत में इनकी संख्या 20 थी, जिनमें 10 सरकारी और 10 निजी संस्थान को शामिल किया गया। हालांकि 2018 में इनकी संख्या 30 कर दी गई। इसके तहत सभी, मतलब अभी तक यूजीसी से 20 संस्थानों में आईओई आईओई का दर्जा मिल चुका है। तो आईओई क्या है मैं आपको क्लियर कर दूं, मैंने आपको बताया ये एक रिकॉग्निशन स्कीम है जो कि हायर एजुकेशन के लिए बच्चे जाते हैं कॉलेजेस में, इंस्टीट्यूट्स में। तो भारत में अभी 20 है, मतलब 20 ऑपरेटिंग है, टोटल 50 बनाने की उम्मीद है, जिसमें 10 सरकारी और 10 निजी है, प्राइवेट है। 2018 इनकी संख्या 30 की गई थी, लेकिन अभी 20 एक्टिव है और 20 संस्थानों को आईओई का दर्जा मिल चुका है।
HRD मिनिस्ट्री ने मीटिंग की है टॉप ऑफिशियल्स के साथ और डायरेक्ट किया है committee to setup under UGC chief DP Singh और उनसे सजेशन मांगे हैं इसके ऊपर कि इंडियन स्टूडेंट्स अपने कंट्री में ही पढ़ाई करें और इसके ऊपर रिपोर्ट भी बनाई जा रही है। और साथ में ये भी बता दूं, गवर्नमेंट जो है मोदी सरकार, उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में कहा था कि 50% सीट्स इंक्रीज कर दिए जाएंगे 2024 तक। तो ये धीरे धीरे होगा, एक ही बार में आपका 50% सीट इंक्रीज नहीं होगा, सिर्फ बीटेक में नहीं होगा, जितने भी टॉप इंस्टीट्यूट्स हैं IITs, NITs, IISc, तो इन सभी में बनाए जाएंगे। तो इसके ऊपर एक और टीम भी बैठी है जो इसका पूरा देख देख देखभाल कर रही है, मतलब पूरा रिपोर्ट तैयार करके देगी एमएचआरडी को, हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर है उनको, और उसके बाद सारे डिसीजन लिए जाएंगे। हायर एजुकेशन अमित खरे, उन्होंने कहा है कि इससे क्या होगा, जो भी स्टूडेंट्स है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स, वो भारत में आके पढ़ाई कर सकते हैं और हमारी जो शिक्षा नीति है उससे और अच्छी होगी और और प्रोग्राम बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे। यूजीसी चीफ सिंह है, उन्होंने कहा है कि इससे बहुत ज़्यादा प्रोग्राम डेवलप होंगे, हमारे जो देश में कुछ ऐसे कोर्सेज भी बनाए जाएंगे जो बच्चों के लिए अच्छे होंगे, जॉब फैसिलिटीज़ के हिसाब से अच्छे होंगे, जिसको जिस कोर्स को करके बच्चे जॉब पा सकते हैं, डुअल डिग्री या फिर प्रॉपर रिसर्च फैसिलिटी क्रिएट की जाएगी इन सभी इंस्टीट्यूशन में। एआईसीटी के जो चेयरमैन है अनिल ने, उन्होंने कहा है कि इस ऑर्गेनाइजेशन से जो पूरा भारत का जो स्टडी सिस्टम है वो अच्छा हो जाएगा और बहुत सारे बच्चे विदेश से भारत आ सकेंगे पढ़ने के लिए। और ये जो डिसीजन लिया जा रहा है ये इसलिए लिया जा रहा है ताकि बच्चे का जो इनोवेशन है, क्रिएटिविटी है, जो भी पूरे भारत में है वो निकल कर सामने है और बच्चों का इंटरेस्ट किन सब्जेक्ट में ज़्यादा है, किन फैसिलिटीज़ में ज़्यादा है, क्या करना चाहते हैं वो अपना आ, दिखा सकते हैं और साथ में लैटरल एंट्री भी कर सकते हैं हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में। So that's it for today's video. उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और Share कर सकते हो। चैनल पर नए हो तो Support के लिए Subscribe कर सकते हो, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर सकते हो। So thank you for watching, thank you.